देश में बढ़ती महंगाई के विरोध में CPIM द्वारा आज उपायुक्त कार्याले के बाहर जोरदार परदर्शन किया गया CPIM ने आरोप लगाया कि सरकार ने कोरोना काल में भारी बेरोजगारी व गरीबी में जनता पर भारी महंगाई थोप दी है एक तरफ लोगों के रोजगार चले गए है दूसरी तरफ सरकार लगातार जनता पर आर्थिक बोज डाल रही है लगातार रसोई गेस के दामों में वृदी करके लोगों को लुटा जा रहा है मई से लेकर अब तक 22 बार पेटरोल की कीमतों में वृदी हो चुकी है अंतर राश्टे स्तर पर कच्छे तेल की कीमते घटने के बाब जूद भी देश में पेट्रोल वर डीजल की कीमते आज तक के इतिहास में सबसे उचे स्तर पर है इस तरह से एक तरफ दो पहिया वर चार पहिया वहनों का इस्तमाल करने वालों पर भारी पमार पड़ी है वहीं दूसरी और इससे खाद्य वस्तों की कीमतों में भारी वरिदी हो गई है खाद्य वस्तों जंता की पहुंसे बाहर हो गई है खाने के तेज दालों वह अन्य वस्तों की कीमतों में बजार वर राशन के डीपों में भारी वरिदी हुई है उन्होंने कहा कि पेट्रोल डीजल में प्रती लीटर पर त्रेपन रुपे एक्साइज ड्यूटी ववेट के रूप में वसूले जा रहे हैं जो की कुल कीमत का लगबग 60 प्रतिशत है सीबे आईयम ने मांग की है कि पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी ववेट की दर घटाई जाए 2-2 महिने में पटरोल ल॥ा करी दिजल के लाँ में प्रतिव बर्तini पर जो सर्सो का तेल यह सबसे महत्तर कुनठीज है उसका दालों की मेरद को तिस्ती बड़ी चीज है जो यह सरकार सबसे बूरी चीज़ कर रही है लोगों को गुपरा करके देश की सारवजिनिक संपत्यों को बेचा जा जा रहा है देश की सारी जो अमारी संपत्यती रेल है विजली है आपका सड़क है वहाई अड़े है चाहे जितने भी सेक्टर है जिसके आदार पर इस जाद रगी किते ही उन सारी चीजों को नीजी हातों में दिया जा रहा है चार-पांच जो कॉर्परेट फेमलिया है अडानियम्बानी की उनके फाइदा देने के लिए ये सरकार सब कुछ कर रही है और जब जनता इसके खिलाब अंदुन करती है तो जनता को बाटने के लिए धरम और जाती के नामदुन को बाटने जाता है उनके डेमोक्रेटिक राइड को स्नेट किया जाता है इन मुद्दों को लेकर CPI AMाज परदशन कर रही है जो गैस के दामवन ब्रोत्री की गई है खाने पीने के जो गश्ते उनके दामवन ब्रीधी हो गई है इसको कम क्या ज डिपो के अंदर सड़ी दाली मेंडेक कैसे सर्भाइब कर पाएगा लोगों के रोजगार चलेगे तो इसलिए CPI AMाज यह विरोत परदशन कर रही है तो आपको लगता है कि यदि सत्ता परिवर्तित होती है तो इस तरह से महेंगाई नहीं बढ़ेगी या जो इस से पिछल लेकरता महेंगाई को दो रहाँ सकते हैं इनका जीमेदारी चीमेशकी संपधी को फूरवाएग को बेज दिए चरम चारी नहीं है लोगों कि आने वाले समय के अंदर 40 करोड़ लोगों के रोजगार जाने हैं और एक बुत्मरी जैसे हालात प्रेदा रोजगार जा रहें दूसरे तरफ से लोगों को पर मेंगाई की बार कर रहें तो यह बिल्कुल भी सही नहीं इसलिए सब्सक्राइब इस चीज़ का गलत धराती और पूरो पॉर्शन करने हैं